तारा और sakina की मोस्ट आइकॉनिक लव स्टोरी एक बार फिर से Gadar 2 में नजर आने वाली है। film को लेकर फैंस बेहद एक्साइटेड हैं और इसके रिलीज का बेसब्री से इंतजार भी कर रहे हैं। film का पहला पार्ट गदर एक प्रेम कथा तो आज भी लोगों के दिलों में बसता है। ओरिजिनल film में sunny deol और अमीषा पटेल की अमेजिंग लव स्टोरी ने बॉक्स ऑफिस पर धमाल मचा दिया था और यह film ब्लॉकबस्टर भी साबित हुई थी। film की कहानी ने जितना दर्शकों के दिलों को छुआ, वहीं इसके गाने भी खूब पॉपुलर हो गए थे। मैं निकला गड़ी लेकर और उड़ जा काले कावा चार्ट बस्टर पर टॉप पर रहे थे। वहीं मेकर्स ने 22 साल बाद Gadar 2 की उड़ जा काले कावा का नया वर्जन रिलीज किया है। बता दें कि उड़ जा काले कावा के नए वर्जन में एक बार फिर से sunny deol और अमीषा पटेल तारा सिंह और sakina बनकर एक दूसरे के प्यार में डूबे हुए नजर आ रहे हैं। इनकी केमिस्ट्री देखकर यकीनन आप उन पर दिल हार जाएंगे। इसी के साथ उड़ जा काले कावा ने एक बार फिर से 22 साल पहले आई गदर एक प्रेम कथा की याद को ताज़ा कर दी है। sunny deol और अमीषा पटेल का रोमांटिक अंदाज एक बार फिर से बेहद पसंद किया जा रहा है। बता दें कि गदर एक प्रेम कथा के ओरिजिनल song उड़ जा काले कावा को उदित नारायण और अलका याग्निक ने अपनी आवाज में आइकॉनिक बना दिया। वहीं नए वर्जन को मिथुन ने रिक्रिएट और रीअरेंज किया है। बता दें कि ओरिजिनल song तो उत्तम सिंह द्वारा रचित है, लेकिन गीत को आनंद बख्शी ने लिखा था। उड़ जा काले कावा का नया वर्जन रिलीज होते ही ये सोशल मीडिया पर छा गया है। यूजर्स गाने को खूब पसंद भी कर रहे हैं और जमकर कमेंट भी करते नजर आ रहे हैं। इस गाने को रिलीज होने के 2 घंटे के भीतर ही 12 लाख से ज्यादा व्यूज मिल चुके हैं। लोग तारा और sakina की मैजिकल केमिस्ट्री देखकर बेहद खुश होते हुए दिखाई दे रहे हैं। Gadar 2 को लेकर फैंस बेहद एक्साइटेड है। वहीं अनिल शर्मा के डायरेक्शन में बनी ये film 11 अगस्त को सिनेमाघरों में दस्तक देने वाली है। ये film गदर एक प्रेम कथा का सीक्वल है। बता दें कि Gadar 2 में भी sunny deol और अमीषा पटेल लीड रोल में नजर आ रहे हैं। गदर एक प्रेम कथा ने 22 साल पहले 100 करोड़ से ज्यादा की कमाई कर इतिहास रच दिया था। वहीं मेकर्स को Gadar 2 से भी ऐसी ही उम्मीदें हैं। जी हां, एक बार फिर से बता रहे हैं कि तारा और sakina की मोस्ट आइकॉनिक लव स्टोरी एक बार फिर से Gadar 2 में नजर आने वाली है। film को लेकर फैंस बेहद एक्साइटेड दिख रहे हैं और इसकी रिलीज का भी बेसब्री से इंतजार किया जा रहा है। film का पहला पार्ट गदर एक प्रेम कथा तो आज भी लोगों के दिलों में बसता है और ओरिजिनल film में sunny deol और अमीषा पटेल की अमेजिंग लव स्टोरी ने बॉक्स ऑफिस पर धमाल मचाया था और ये film ब्लॉकबस्टर साबित भी हुई थी। film की कहानी ने जितना दर्शकों के दिलों को छुआ, वहीं इसके गाने भी खूब पॉपुलर हो गए थे।